नमस्कार दोस्तो घरेलू नुस के चैनल में आपका स्वागत हैं। दोस्तो आप लोग हमारे चैनल को आजी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और सेर कीजिए। दोस्तो आप तो ये जानते ही होगे कि सरीर में पानी की कमी से अनेक तरह की बिमारियां होने लगती हैं दोस्तो डोक्टर के नुसार हम सभी को दिन भर में कम से कम आठ से दस गिलास पानी पीना चाहिए। अगर हमारे सरीर में पानी मात्रा परियाप्त हो तो ताउचा में चमक बरकरार रहती हैं। दोस्तो आज हम आपको बताएंगे कि हमें किस समय पानी पीना चाहिए। और क मस्यां सुरू हो जाती हैं दो खाने के बाद यदि आपको पानी प्यास लगे तो रायता या फिर दही का सेवन करें इससे आपके सरीर को ठंडक मिलने के साथ खाना असानी से पच जाता है तीन खाने से आदा घंटा पहले एक गिलास पानी जरूर पिएं ऐसा करने से भूर कम लगेगी और आप खाना कम खाएंगे जिससे आपको मोटापा होने का खत्रा कम रहेगा चार सुबह में खाली पेट एक से दो गिलास पानी जरूर पिएं इससे आपके सरीर की सारी गंदकी बाहर निकल जाएगी रोज सुबह खाली पेट पानी पीने से पेट और तवचा दोनों ही स्वस्त रहते हैं 5. हमें खाने के घंटा बाद ही पानी पीना चाहिए खाने के तुरंत बाद पानी पीने से अगनसे रस को पचा नहीं पाता है यदि आप खाने के तुरंत बाद पानी पीते हैं तो खाना जल्दी डाइजेस्ट नहीं होता 6. भूक लगने पर से पहले एक गिलास पानी पी लें इसके बाद अगर 10 मिनट तक आपको भूख सांत ना हो तब कुछ खा लें